घरेलु उपाय में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं आज़ादी से जुड़ी हुई कुछ ऐसी रोचक बातें जो आप जानकर बहुत ही, जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला है। तो दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखते रहें। 15 अगस्त का दिन भारत के लिए अस्मरण अविस्मरणीय है। इसी दिन भारत में मध्यकालीन और ब्रिटिश गुलाम की जंजीरें तोड़कर, तोड़ एक नए युग में कदम रखा था। लेकिन आप में से बहुत से लोग होंगे जो इस दिन से जुड़े भारत की कई यादों के बारे में जानते होंगे। आइए हम आपको भारत की आज़ादी से जुड़े कुछ ऐसे ही रोचक बता, बातें बताने वाले हैं। पहला जो है, भारत में भारत से पहले जो है pakistan का जन्म हुआ। जी हाँ, भारत के अंतिम वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन ही वो व्यक्ति थे जिन्होंने भारत को pakistan की आज़ादी का दिन, माउंटबेटन भारत आए थे तो उन्होंने भारत और pakistan अविभाजित मिला था। ऐसे में किसी भी विवाद को जन्म देने, न जन्म देने से बचने के लिए वायसराय ने 14 अगस्त को पाक को आज़ादी दे दी थी और लाहौर को उसकी राजधानी घोषित कर दी गई थी। भारत की आज़ादी के लिए 15 अगस्त का ही दिन क्यों चुना गया? यह लॉर्ड माउंटबेटन ही थे जिन्होंने निजी तौर पर भारत की स्वतंत्रता के लिए 15 अगस्त का दिन तय किया, क्योंकि इस दिन वो अपने कार्यकाल के लिए बेहद सौभाग्यशाली माने जाते हैं। इसके पिछले खास वजह यही थी कि असल में दूसरे विश्व युद्ध में के दौरान 1945 में 15 अगस्त को ही के ही दिन जापान की सेना ने उनकी अगुवाई में ब्रिटिश के सामने आत्मसमर्पण कर दिया था। माउंटबेटन इस युद्ध के समय सेना के कमांडर थे। इसके अलावा वह जब लॉर्ड माउंटबेटन इस देश को आज़ाद करने की बात कर रहे थे, तब इस देश के बहुत सारे ज्योतिष पुराने दस्तावेज जो कि लेकर आए थे।
इसमें तो 1945 में से इस देश में बहुत सारे ज्योतिष भविष्यवाणी कर चुके थे कि और सारे ज्योतिष इस बात से सहमत थे कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में अगर भारत को आज़ादी दी जाए तो उस दिन, वो दिन अच्छा नहीं होगा। अगर इस दिन आज़ादी ली तो ये देश नहीं बचेगा, टुकड़े टुकड़े में वहीं वह टुकड़ों टुकड़ों में बंटने लगेगा। और वही हुआ pakistan और फिर बांग्लादेश और अभी भी बहुत से राज्य अलग होने के लिए आंदोलन चल रहे हैं, जैसे पंजाब, नागालैंड, जम्मू कश्मीर आदि। ज्योतिष के अपने कुछ कैलकुलेशंस होंगे। इस देश में ज्योतिष का शास्त्र है, ज्योतिष का विज्ञान है और बहुत विकसित विज्ञान है। और इस देश के उस जमाने के सारे बड़े ज्योतिष शास्त्री कह रहे थे कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की रात को आज़ादी मत दीजिए। पंडित नेहरू से मना किया गया था, सरदार पटेल ने से मना किया था, लेकिन ये सत्ता के मोह में इतने अंधे थे कि वो अंग्रेज का कहा हुआ मानते गए। Street with destiny. Jawaharlal Nehru के ऐतिहासिक भाषण स्ट्रीट विद डेस्टिनी चौदह अगस्त की रात्रि मध्यरात्रि को वायसराय लॉज में दिया था गया था। तब नेहरू प्रधानमंत्री नहीं बने थे। इस भाषण को पूरी दुनिया ने सुना था, लेकिन गांधी उस दिन नौ बजे सोने चले गए थे। बिना राष्ट्रगान के जश्न। पंद्रह अगस्त को आज़ादी शुरू हो गया, लेकिन उसका अपना कोई राष्ट्रगान नहीं था। रविन्द्रनाथ टैगोर जनगणमन 1911 में ही लिख चुके थे, लेकिन यह राष्ट्रगान 1950 में ही बन पाया। यह राष्ट्रगान भी भारत की गुलामी का ही प्रतीक है, जो आप नीचे, जो कि आप जान चुके होंगे। भारत का गीत तो वंदे मातरम है। गांधी जी नहीं हुए शामिल। महात्मा गांधी आज़ादी के दिन दिल्ली के हजारों किलोमीटर दूर बंगाल नोआखली में थे, जहां हिंदुओं और मुसलमानों के बीच सांप्रदायिक हिंसा के रोकने के लिए अनशन पर थे।
लाल किले पर नहीं फहराया गया था झंडा। हर स्वतंत्रता दिवस पर भारतीय प्रधानमंत्री लाल किले पर झंडा फहराते हैं, लेकिन 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को नहीं हुआ था। नेहरू ने 16 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को लाल किले पर झंडा फहराया था। तीन देश की आज़ादी मनाते हैं पंद्रह अगस्त को। पंद्रह अगस्त भारत के अलावा तीन अन्य देश भी स्वतंत्रता पंद्रह अगस्त को ही मनाते हैं। अपना स्वतंत्रता दिवस जो है पंद्रह अगस्त को ही मनाया जाता है। दक्षिण कोरिया जापान से पंद्रह अगस्त को उन्नीस सौ पैंतालीस को आज़ाद हुआ था। ब्रिटेन से बहरीन पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ इकहत्तर और फ्रांस से कांगो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ साठ को आज़ाद हुआ था। इसलिए ये तीनों देश भी पंद्रह अगस्त को ही अपना आज़ादी दिवस मनाते हैं। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि आपको भी इस वीडियो के माध्यम से पता चल गया होगा कुछ आज़ादी के बारे में जो रोचक जानकारियाँ थी जो मेरे पास थी वो मैंने आपको बता दी। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी मन में सुझाव या सवाल आ रहे हो तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल घरेलु उपाय सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे तुरंत सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आगे भी हम आपके लिए ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारी वाले वीडियो लेकर आते रहेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।